Class 12th board examination ठीक आज के छह महीने के बाद है बच्चा। मंथ चल रहा है इस वक्त जुलाई, ऑलमोस्ट एंड, अगस्त आने वाला है। अगस्त में रक्षाबंधन 15 अगस्त, फिर आपकी जन्माष्टमी, दुनिया भर की छुट्टियां होंगी, फिर सितंबर, अक्टूबर, कब नवंबर दिवाली की छुट्टी आ जाएगी, कब दिसंबर, कब प्रैक्टिकल एग्जाम आएगा, कुछ पता नहीं चलेगा। और फिर एक ही चीज होगा, आप लोगों के यहाँ पर बहुत सारा प्रेशर, एक ही चीज होगा यहाँ पर प्रेशर। उस प्रेशर से अगर बचना चाहते हो और क्लास 12th board examination में अभी भी आप खास करके physics एग्जाम में स्कोर करना चाहते हो, एंड मैं ऐसा कंसिडर करके चल रहा हूं मेरे प्यारे बच्चों कि आप एकदम जीरो पर हो, बिगिनिंग पर हो, मतलब अभी तक आपने कुछ सीरियसली लिया नहीं। So this is the right time जहां पर आपको सीरियस होना पड़ेगा and you have to take that challenge. Challenge आपको उठा करना पड़ेगा बच्चा, खुद को चैलेंज देना पड़ेगा, क्योंकि कहीं देर हो गया ना तो कितने भी आप वन शॉट वीडियोस देख लीजिए, at the end of the day what will happen, आप सिर्फ रिलाई करोगे कि यार मैं कैसे भी करके पास हो जाऊं। और physics का पेपर पिछले 3-4 सालों से लगातार जेईई मेंस नीट लेवल का क्वेश्चंस आ रहा है। Only derivation will not save you, only theory will not save you, because assertion reason आता है, केस स्टडी क्वेश्चन आता है, एमसीक्यूज आते हैं, एंड इन सब में आप रट नहीं सकते। तो आपको कहीं ना कहीं physics को बहुत बेसिक से पकड़ना पड़ेगा बच्चा, and this is the right time जहां पर आप पकड़ सकते हैं, because एक बार ये टाइम गया तो आप चाह करके भी इस टाइम को वापस लेकर के नहीं आ सकते। सो मेरे प्यारे बच्चों, welcome to SSP. This side Sachin Upadhyay, your physics mentor. कई सारे बच्चों को पिछले कई सालों से बच्चा मैं पढ़ा रहा हूँ, इवन आप मेरे लेक्चर्स देखते रहते हैं लगातार, जेईई नीट और सीबीएसई के मैं सेपरेट वीडियोस लगातार करा रहा हूँ। सो अगर आप चैनल पर नए हैं बेटा तो सब्सक्राइब करके रख लो, because बहुत अमेजिंग लेक्चर्स आपके लिए यहाँ पर मैं हमेशा अपलोड करते रहता हूँ, और इस तरीके के कुछ सेशंस भी लेकर के आता हूँ जहाँ पर आप लोगों का ये जो दिमाग है उसके ऊपर जो प्रेशर होता है उसको कम करने का काम ये वीडियो जरूर करता है। सो बेटा जल्दी से बेल आइकन भी दबा देना और खूबसूरत सी रेड वाली जो सु-, सुंदर सी बटन है सब्सक्राइब वाली वो भी दबा देना। तो बेटा इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप अगर physics की शुरुआत कर रहे हैं एकदम बिगिनिंग से, जीरो से, तो आपको किस तरीके से करना चाहिए, क्या गलतियां स्टूडेंट्स करते हैं, उसको किस तरीके से अवॉइड करना है और कैसे पढ़ना है सिस्टमेटिक तरीके से। आपको किसी भी बैच खरीदने की जरूरत नहीं है, आपको कहीं पर भी जाने की जरूरत नहीं है, उस लेवल की सारी बातें मैं आपको इस वीडियो के अंदर हेल्प कर दूंगा बच्चा। सो ध्यान से देखिए, सबसे पहले तो ये समझो बच्चा कि 2025 बोर्ड एग्जामिनेशन जीरो से आप शुरू कर रहे हैं, तो क्या अभी से शुरू करके सर हम 90 प्लस स्कोर कर सकते हैं in physics? To score 90 plus in physics there is two part, one is your theory part about 70 marks and other is your practical part. बच्चा प्रैक्टिकल आपके स्कूल में हो रहा है उस पर ध्यान दीजिए, क्योंकि आपके स्कूल के अंदर जो प्रैक्टिकल एग्जाम होगा उसमें आपके स्कूल के टीचर नहीं होंगे, there will be another, uh, centre का टीचर जो आपको ग्रिल करेगा सैंडविच की तरह।
सो अभी से ध्यान दो, ओम्स लॉ का एक्सपेरिमेंट है उसके ऊपर ध्यान दो बच्चों। आपका जो एक्सपेरिमेंट है, जो रे ऑप्टिक्स के एक्सपेरिमेंट होते हैं, प्रिज्म का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अभी आएगा आगे सब, और अभी तो सब स्कूलों के अंदर थोड़ा धीरे चल रहे होंगे, आई डोंट थिंक सो, बहुत स्कूल में ऐसे समय निकलता है, फास्ट फास्ट पढ़ाता है, और कब दिवाली के बाद में सिलेबस बैंग हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, टीचर बोलेंगे वाला चैप्टर ईजी था इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, वो पढ़ लो, और फिर तुम्हारी बैंड बज जाएगी बच्चों। नहीं, एक तरीके से आप लोग को लग रहा होगा यार ये sachin sir चीकू भैया हमें डरा रहे हैं, डरा नहीं रहा बेटा, रियलिटी बता रहा हूँ। क्योंकि होता क्या है ना, ऐसी लाखों वीडियोस यूट्यूब पर सर्कुलेट होंगी जब दिसंबर नजदीक आ रहा होगा, हजारों करोड़ों लाखों मिलियंस ऑफ व्यूज उस पर जाते हैं। मैं बड़ा दिल दुखता है कि बच्चे शुरू से ये चीज़ क्यों नहीं समझ पाते कि यार जब अभी टाइम है अपने पढ़ सकते हैं तो हम क्यों नहीं पढ़ते हैं। अगर तू मेरा प्यारा बच्चा पार्टी है तो तू पढ़ने की शुरुआत आज से करेगा, ये मुझसे वादा कर मेरा बच्चा, प्लीज मुझसे वादा कर। और कमेंट सेक्शन में लिख जी चीकू भैया वादा करते हैं बाबा ssp कि हम पक्का पढ़ाई करना शुरू कर देंगे। अभी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये चीज समझना कि आप ये जो 2025 का टारगेट लेकर के चल रहे हैं प्यारे बच्चों, उसमें आप जेन्युइनली स्कोर करना चाहते हो, so this is the right time. एक बार टाइम गया, जैसा कि मैं पहले कह रहा हूं, तो नहीं आएगा। डेली बच्चों आपको 3 घंटे पढ़ने हैं, 2 घंटे आप अपने लाइव क्लासेस के लिए निकाल लीजिए। अगर आप किसी बैच से पढ़ाई कर रहे हैं, there are lot of, uh, edtechs जहां से बेस हो सकता है कि आपने किसी सब्सक्रिप्शन लिया हो, उसके बावजूद भी आपको समझ में नहीं आ रहा हो, या सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, या टीचर से पढ़ रहे हैं, या ट्यूशन से पढ़ रहे हैं, कहीं से ही पढ़ रहे हैं, 2 घंटा आप अपने कोचिंग को दे दीजिए, मतलब आप जिससे सीख रहे हैं, और 1 घंटा बच्चा आपको रिविजन करना है। Self study is key. Even मेरे पास ऑफलाइन विद्यापीठ, ssp विद्यापीठ में बहुत सारे बच्चे आते हैं, मैं उनको एक ही चीज बोलता हूँ, बेटा तू मुझसे पढ़ रहा है, तुझे मजा आ जाता है, बच्चे मतलब खुश हो जाते हैं। ए बाबा ssp से पहले हमने physics पढ़ा ही नहीं था, प्यार हो गया सर सब्जेक्ट के साथ, पूरा दिन मन करता है भैया आपको सुनते रहें, लेकिन घर पे जाके रिवाइज नहीं करते, दूसरे दिन आते एकदम लुल, दिमाग एकदम गायब। मैं पूछूंगा, पढ़ा रहा हूँ पांचवा चैप्टर पूछ लूंगा तीसरे चैप्टर का तो मुंह निकल जाता है, क्योंकि बच्चा रिविजन नहीं करता है, सेल्फ स्टडी नहीं करता है। और ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है सारे बच्चों की, फिर वो चाहे ऑफलाइन का स्टूडेंट हो चाहे वो बेटा ऑनलाइन का स्टूडेंट हो। अगर आप सेल्फ स्टडी नहीं करेंगे, अभ्यास नहीं करेंगे, वो आपको कभी भी ज्यादा हेल्प नहीं करेगा। अगर आप स्कोर करना चाहते हैं, you have to do self study. जितना टीचर ने पढ़ाया, जितना आपको क्लास में पढ़ाया गया, वो आपको रिविजन करना है बच्चा। पक्का करोगे? ठीक है। आपकी मदद करने के लिए बच्चों मैं बार-बार कह रहा हूं, इस चैनल पर इससे बेहतरीन वीडियो लेक्चर्स पूरे जगह पर आपको कहीं नहीं मिलेगा। चाहे आप किसी, अ, कोचिंग क्लास ऑफलाइन से पढ़ रहे हैं, चाहे आप किसी एडटेक्स में कुछ फीस दे करके पढ़ रहे हैं, अगर आप एक बार इस चैनल के दबंग प्लस वीडियोस को देख लेंगे ना बच्चा, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपको लगेगा सर आप अपने बारे में इससे कैसे कह रहे हो, हम नहीं कह रहे बाबू, ये हमारा ईश्वर जानता है कि हमने कितनी मेहनत करी है। बिल्कुल समय नहीं रहता, समय निकाल करके बच्चा हफ्ते में 2 लेक्चर्स लाते हैं, टू द पॉइंट लाते हैं, पूरा NCERT line by line cover कराते हैं, एक्स्ट्रा क्वेश्चन कराते हैं, ये बताते हैं कि थ्योरी कैसे लिखना है, एमसीक्यू आया तो कैसे इसको सॉल्व करना है।
न्यूमेरिकल आए तो कैसे करना है, पाँच मार्क्स के क्वेश्चन आए तो कैसे होगा, इससे रिलेटेबल असर्शन रीजन क्या है। इसीलिए मैं कह रहा हूं बच्चा दबंग प्लस के लेक्चर्स को आप फॉलो कर लीजिए, एक बार आप देखिए, आपको खुद आप कमेंट करने पर मजबूर हो जाएंगे कि इंसान सही बोला था यार, भौतिक विज्ञान के साथ इसने प्यार करा दिया। सो बच्चों आप दो घंटा जो है वीडियो लेक्चर्स को दीजिए दबंग प्लस, ठीक है, जो लेटेस्ट है। इवन ओल्ड वाले दबंग भी आप देख रहे हैं तो भी आपका काम बन जाएगा, वन शॉट में भी पढ़ा है मैंने, लेकिन नए वाले ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए भी माने जाते हैं because उसके अंदर मैंने एक एक घंटे में एक एक दो दो कॉन्सेप्ट लेकर के बहुत डीप डाइव जो है स्टडी करवाया बच्चों, ठीक। चलिए इसके बाद एनसीईआरटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है बच्चों, एनसीईआरटी को इग्नोर नहीं करना है। एनसीईआरटी के सारे एग्जाम्पल और एक्सरसाइज के क्वेश्चन करने हैं। चैनल पर, इस चैनल पर आपको इकलौता चैनल है पूरे भारत में बच्चा जहां पर बोर्ड लेवल का जो पूरा physics है कई बार पढ़ाया जा चुका है। पूरी एनसीईआरटी विद एडिशनल एक्सरसाइज मैंने सॉल्व करा दिया है। आप प्लेलिस्ट को विजिट करो या खाली सर्च करोगे NCERT chapter one exercise solution with Baba SSP by Baba SSP, you will get that video, ठीक है। सत्तर फीसदी सवाल बच्चा आपका एनसीईआरटी का ही होता है। ये मिथ है कि यार सब कुछ टेक्स्ट बुक के बाहर का आता है, कुछ बाहर का नहीं होता, टेक्स्ट बुक में वो चीज होती है, हाँ थोड़ी घुमाई जाती है, थोड़ी कॉन्सेप्चुअल होती है। उसी कॉन्सेप्चुअल चीजों को समझने के लिए आपको physics आज से पढ़ना पड़ेगा। अगर आप physics में सत्तर में से पैंसठ मार्क्स लाना चाहते हो, प्रैक्टिकल में आप तीस में से पच्चीस लाना चाहते हो, तब जाकर के आप नब्बे मार्क्स तक पहुंचोगे बच्चों। एंड याद रखो एक आध दो क्वेश्चन ऐसा होगा जो हिलाएगा आपको, इसीलिए आपको शुरू से पढ़ना पड़ेगा। अब आप खुद सोचो कि पेपर अगर ऐसा है कि हमें हिला देगा तो आप सिर्फ डेरिवेशन लास्ट लास्ट में करके पास नहीं हो सकते। आपको जो चाहिए बच्चा इस चैनल पर मौजूद है। आप बोलोगे वन शॉट में पूरी physics पढ़नी है, आठ घंटे की वीडियो आपको मिल जाएगी भोकाल रिवीजन। आप बोलोगे पूरा एनसीईआरटी डेरिवेशन चाहिए, मिलियन व्यूज है बच्चों उस पर चैनल पर मौजूद है, बट उसका कोई मतलब नहीं है। सोचो मैं खुद चाहूं तो वो वीडियो फिर से मैं अपलोड कर दूं, मुझे पता है इसमें मिलियंस ऑफ व्यूज आएंगे, बट मैं बच्चों का भला चाहता हूं यार। मैं चाहता हूं कि आप शुरू से पढ़ना शुरू करो बच्चा। आप लास्ट लास्ट से पढ़ने बैठोगे ना, आपको बेनिफिट नहीं मिलेगा बेटा। इसीलिए this is the right time जहां पर आपको शुरुआत कर देना पड़ेगा। और, uh, from NCERT for board and even in NEET paper, पूरा एनसीईआरटी से ही आता है बच्चा, नीट का भी पेपर आता है, ठीक है। तो आपको एनसीईआरटी को बहुत अच्छे तरीके से करना है। जब आप क्लास देख रहे हो, चाहे मेरा लेक्चर देख रहे हो या किसी टीचर से पढ़ रहे हो या आप ऑफलाइन पढ़ रहे हो बच्चा, ये चीज जरूर ध्यान रखो कि अटेंड कीजिए क्लास को विद प्रीवियस नोट्स, मतलब पहले दिन आपने क्या पढ़ा था और आज आप क्या पढ़ने जा रहे हो, ठीक है। एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक लेकर के बैठो, लाइन बाय लाइन देख लो कि यार ये वाला टॉपिक हमारा हो गया। जैसे अगर आप मेरा, जैसे मैं अभी आपको दिखाऊं बच्चा, ये वीडियो बनाने से पहले ये देखो, ये मैं शूट किया हूं तो मैंने यहाँ लिखा हुआ है एनसीईआरटी पेज नंबर 65। ये लेवल की नोट्स मैं TELEGRAM में प्रोवाइड करता हूं बच्चों को फ्री ऑफ कॉस्ट। ये कि बेटा ये देख पैंसठ नंबर के पेज पर है, फिर उसके बाद देखिए तेरे टेक्स्ट बुक का एग्जाम्पल है 2.7, बाबू रे ये देख 2.9 है पेज नंबर 61। तो आपको ऐसे पढ़ना चाहिए, सारा का सारा मुद्दा लिखवाया है मैंने। तो अगर आप जहां से भी पढ़ भी रहे हैं बच्चों तो मेक श्योर कीजिए कि आपको इस तरीके का पढ़ाया जा रहा है। अगर आप ऐसे पढ़ेंगे तो आपको हेल्प मिलेगी, ठीक है। साथ साथ में प्री प्रिपरेशन रखो, जो नया पढ़ने जा रहे हो उससे पहले आपने क्या पढ़ा वो देखो, और एक्टिव लिसनर बनो बच्चा क्लास के अंदर। देखिए हम पढ़ा रहे हैं एक्स वाई जेड बाबू, कोई भी टीचर पढ़ा रहा है, आप टीचर को सुनिएगा ही नहीं, आप टीचर को सुन ही नहीं रहे हैं, तो आपको क्या समझ में आएगा। फिर वो बेचारा स-, समाज विद्या पढ़ा दे, भौतिक विज्ञान पढ़ा रहा है, स-, केमिस्ट्री पढ़ा रहा है, रसायन विज्ञान पढ़ा रहा है, जीव विज्ञान पढ़ा रहा है, कुछ भी पढ़ा रहा है। टीचर के पढ़ाने से कुछ नहीं होगा अगर आप ध्यान से सुन नहीं रहे हो तो बेटा ध्यान से सुनो, इसलिए एक्टिव लिसनर बनना है इन द क्लास। और उसके बाद अपने दोस्तों के साथ जो गप्पे मारते हैं और उस समय ये पूछ लो कि यार इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल में आज टीचर ने ये कराया था, चार्ज पार्टिकल ऐसे मूव हो रहा था तो work done by conservative force था कि work done by electrostatic force था, क्यों वहां नेगेटिव था, एक बार डिस्कशन कर लेंगे ना, वो लाइफ टाइम तक याद होगा। लेकिन नहीं, हम तो शहजादे ठहरे, हम तो बात करेंगे कि आज उसने मेरे को फॉलो किया बे, अच्छा उस तेरी वाली ने मेरे को क्यों नहीं फॉलो किया, तेरी वाली ने क्या लिखा है, अच्छा भाई वो मेरे को देख रहा था आज। प्यार मोहब्बत सब धोखा है बच्चों, पढ़ लो, यही मौका है बच्चों। इन सब चीज़ों से बाहर निकलिए बेटा, ये सब कुछ नहीं है, अपने आप पर काम कीजिए, because this is the time जहां पर आप खुद के ऊपर काम कर सकते हैं। एक बार खुद के ऊपर काम कर लेंगे ना, ऐसे बहुत लोग आएंगी, ऐसे बहुत लोग आएंगी, दोनों के लिए लागू होता है, फॉर माय बच्चा पार्टी एंड फॉर माय बच्ची पार्टी। समझदार हो आप लोग, समझ गए हो कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। चलिए और देखिए बेटा, तो मेरा जो अगला मुद्दा है वो ये है कि preparation of handwritten notes. Yes, this is very very important point. जब आप क्लास में पढ़ रहे हो, चाहे मेरे लेक्चर से चाहे कहीं से भी, तो आप साथ साथ में लिखते भी रहा करो। टीचर तो लिख ही रहा है, बट आप जो लिखेंगे वो आपको बेटा बहुत समय तक याद रहेगा, बहुत लंबे समय तक आपको सारी बातें याद रहेंगी। तो ड्यूरिंग क्लास और नोट्स बनाइए रफली, थोड़ा फास्ट, लेकिन उसके बाद आप उसको फेयर में बहुत अच्छे से उतारिए। मैं good short notes for chapter wise formula. Chapter आपने पढ़ा, जैसे कि आज मान लीजिए उदाहरण के तौर पर आपने पढ़ा मूविंग चार्ज एंड मैग्नेटिज्म, उसके अंदर आपको पढ़ाया गया F is equal to Q B cross B, पूरा डेराइव करा गया, बताया गया, अलग अलग केसेस बताए गए कि भाई चार्ज पार्टिकल 90 डिग्री पे घुसा तो सर्कुलर मोशन कर रहा है, थीटा डिग्री पे घुसा तो हेलिकल पाथ हो रहा है, 0 डिग्री पर घुसा तो स्ट्रेट चला गया, 180 डिग्री पर घुस रहा था तो, तो भी वो स्ट्रेट चला गया, डेविएट नहीं हुआ। तो आपको क्या करना है बच्चा कि जब आप ये पूरा पढ़ लिए तो फिर आप एक साथ में फॉर्मूला नोट्स भी रखो जिसके अंदर आप ये एक्सप्लेन कर रहे हो कि यार F is equal to Q B cross B, cross हटाऊंगा तो Q B B sine theta होगा। तो keep your conceptual theory notes अलग एंड फॉर्मूला नोट्स अलग, this will help you a lot. तो आप ये साथ साथ में लेक्चर्स पढ़ते पढ़ते ही कीजिएगा। एंड इसके साथ एनसीईआरटी का बच्चा न्यूमेरिकल स्ट्रेटजी ध्यान से सुनो, बिकॉज बच्चे यहीं फंसते हैं, बच्चों को पता ही नहीं कौन से क्वेश्चन करने हैं। आपको पूरा एनसीईआरटी का क्वेश्चन करना है भाई साहब, एग्जाम्पल और एक्सरसाइज। और मैंने दबंग प्लस बैच के अंदर कसम खा लिया बच्चा कि एक बार फिर से पूरा कराऊंगा, पहले करा चुका हूं दबंग में, दबंग प्लस बैच में फिर से करा रहा हूँ। वीडियो लेक्चर्स देखोगे तो एनसीईआरटी वही खत्म हो जानी है। उसके साथ एक बेहतरीन किताब बताऊंगा बच्चा जो आपको ले लेनी चाहिए। कारण यह है कि इसके अंदर टॉपिक वाइज क्वेश्चन है। खुद मैं भी इस बुक को देखते हुए बच्चा बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ क्लास में डिस्कशन करता हूँ, बहुत सारे शिक्षकों के द्वारा रिकमेंड की जाती है और हम लोग क्योंकि ऑफलाइन से जुड़े हुए हैं तो इनका जो एक, एक एग्जाम्पल वाला बुक होता है वो हम लोगों को भेजा ही जाता है और बहुत बेहतरीन किताब है बच्चा। और इसका जो नाम है वह CBSE and NCERT one for all class 12th की इस तरीके की बुक आती है और पीछे हमारे जीतू भैया भी छपे हुए हैं। आजकल बहुत प्यारा ऐड आप लोगों ने सुना होगा, हर सवाल का जवाब है ओसवाल। ठीक है, तो आप ये किताब परचेज कर सकते हैं, बहुत ही मिनिमम प्राइस होती है। अगर आप मेरे माध्यम से खरीदना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेकआउट कीजिएगा, वहां आपको एक लिंक मिलेगा, वहां से खरीद सकते हैं या आप आपके नज़दीकी किसी भी ऑफलाइन स्टोर से भी इसे जाकर के परचेज कर सकते हैं। बट बहुत बेहतरीन है बच्चा, वन फॉर ऑल।
इसमें क्वेश्चन प्रैक्टिस भी है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी है, सब कुछ बहुत टू द पॉइंट दिया हुआ है, ठीक है। तो क्लास टॉपिक वाइज जो क्वेश्चन कराया जा रहा है वो, और फिर वीकली एक बार एनालिसिस कीजिए, न्यूमेरिकल के पैटर्न को समझिए। साप्ताहिक तौर पर पूरा जब हो जाता है तो आप देखो कि यार इस चैप्टर से कितना न्यूमेरिकल्स मैंने किया, कहाँ पर मैं फंसा, कितने जगह पर मैं काम कर सकता था, ये चीज आपको एनालिसिस करना चाहिए। एक परफेक्ट टाइम टेबल बना लो और फिर उसके साथ स्टिक हो जाओ, चिपक जाओ भाई साहब, छोड़ना ही नहीं है। मतलब मैंने रोज का फिर शेड्यूल बना लिया कि physics में मेरे को तीन घंटा पढ़ना है, तो चाहे आंधी आए चाहे तूफान आए चाहे कुछ भी आ जाए, मेरे को तीन घंटा physics पढ़ना है, तीन घंटा केमिस्ट्री पढ़ना है, तीन घंटा मुझे ये पढ़ना है। खैर अगर मैं इस पर टाइम टेबल पर एक वीडियो बना अभी बोलना शुरू करूंगा बच्चा तो वीडियो काफी लंबा हो जाएगा, सो मैं यहाँ पर इसको स्टॉप कर रहा हूँ। लेकिन अगर आप चाहेंगे कि टाइम टेबल का चीकू भैया, बाबा SSP, Sachin sir, हमें एक सेपरेट वीडियो चाहिए, तो प्लीज कमेंट कर दीजिए बच्चा, मैं उसको एनालाइज कर लूंगा, कमेंट रीड करता हूं मैं, इसीलिए कह रहा हूं। तो आप लोगों का जितना अधिक कमेंट होगा मेरे लिए बहुत ज़्यादा उत्साह होगा बच्चा। For me this is kind of वो मोटिवेशन कि यार मुझे बच्चों के लिए ये वीडियो बनाना है, तो मैं पूरा एनालिसिस करूंगा। और फिर जुलाई का एंडिंग है तो अगस्त से लेकर के दिसंबर तक आपको किस तरीके से पढ़ाई करनी चाहिए बोर्ड एग्जामिनेशन में टू स्कोर 90 प्लस इन physics, मैं उसके लिए एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा बच्चा, ठीक है। यहाँ पर मैं कुछ स्क्रीनशॉट्स रख रहा हूँ ताकि आपको अंदाजा आ जाए कि किस लेवल का हार्डवर्क इस चैनल पर ऑलरेडी किया गया है। अगर आप यहाँ देखेंगे तो एनसीईआरटी का संपूर्ण exercise and example in one shot videos है, यानी कुल मिलाकर के चौदह वीडियो आपको मिलेंगे। यहाँ पर पूरा एनसीईआरटी का सोल्यूशन है बच्चों, इंक्लूडिंग एडिशनल एक्सरसाइज। दूसरा, ये दो हज़ार चौबीस जो अभी भी परीक्षा गई है उनके लिए चौदह वीडियो का प्लेलिस्ट है बच्चों। इसके अंदर वन वन शॉट के अंदर तीन तीन घंटे के अंदर सारा चैप्टर कराया गया है। और ये दो हज़ार पच्चीस वाले विद्यार्थियों के लिए दबंग प्लस बैच है, लेटेस्ट फ्रेश एकदम, हर एक चैप्टर्स के एक एक कॉन्सेप्ट को एक एक घंटे के अंदर एक्सप्लेन किया गया है with lot of questions, MCQ practice, assertion reason, theory कैसे लिखना है, टू द पॉइंट बच्चा। मतलब एक बार आप दबंग प्लस का पहला वीडियो देख लोगे आपको इश्क मोहब्बत हो जाएगा। दबंग प्लस के प्लेलिस्ट को चेकआउट करने के लिए कमेंट में पिन किया है बच्चा प्लेलिस्ट, उस पर जाकर के क्लिक आउट कर लेना और इसे चेकआउट कर लेना। चलिए, कैसा लगा वीडियो जरूर बताइएगा एंड अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर कीजिएगा बच्चा इस चैनल को मैक्सिमम, बिकॉज यहाँ पर हम पूरी तरह से फ्री कंटेंट प्रोवाइड कर रहे हैं ताकि आप जैसे बहुत सारे विद्यार्थी जो कहीं, बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे भी हैं जो कहीं सब्सक्रिप्शन ले चुके हैं फिर भी यहाँ से physics पढ़ते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया वो बच्चे जो प्यारा प्यारा कॉमेंट देते हैं। जो बच्चे अनेबल हैं यार, फीस पे नहीं कर सकते, वो प्लीज़ उन तक ये वीडियो जरूर पहुंचाइएगा। मिलता हूं मैं अगले वीडियो में, तब तक खुश रहें, मुस्कुराते रहें एंड मुस्कुराहट के साथ physics पढ़ते रहें। बाय बच्चों, लव यू ऑल, जय हिंद।